Hello everyone, welcome back to Sainik classes. आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है सैनिक क्लासेस में। और आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है और आज के क्लास में हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, वो है आपका वर्ग और वर्गमूल और घन और घनमूल, यानी कि square and square root, cube and cube root. और यह लेक्चर यह बेसिकली हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम विद्यार्थियों के लिए है जो सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या करने वाले हैं। जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा के जिन विद्यार्थियों ने फॉर्म भरा है उनके लिए है। मिलिट्री स्कूल प्रवेश परीक्षा विद्या ज्ञान गुरुकुल की है और सेंट्रल हिंदू प्रवेश परीक्षा की है। ओके, और आज का क्लास हम लोग का बेसिकली डिपेंड होगा ये वर्ग और वर्गमूल यानी कि घन और घनमूल पर। ठीक है, जिन विद्यार्थियों को थोड़ा भी परेशानी है इस चैप्टर में और वो सभी के सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी इस वीडियो में। और यह वीडियो जो बेसिकली होगा ये दो पार्ट में होगा। फर्स्ट पार्ट में मैं आपको बताऊंगा इसके कंसेप्ट और उस पर कुछ आधारित प्रश्न, और सेकंड लेक्चर जो होगा वो आपका तैयारी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उस लेक्चर में हम लोग यह बताएंगे कि किस प्रकार से प्रश्न पुटअप किए जाते हैं और किस टाइप के प्रश्न एग्जामिनेशन में आने की संभावनाएं हैं। ठीक है, किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे। ओके, तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हम लोग कुछ टर्म को देखने वाले हैं, जैसे संख्याओं का वर्ग ज्ञात करना है। आखिर वर्ग कैसे ज्ञात करेंगे? तो वर्ग का देखिए, वर्ग को समझने से पहले कुछ और आपको मैं बता देता हूं किस फॉर्मेट में दिया जा सकता है। जैसे आप लोगों को इस बॉक्स के अंतर्गत एक पावर दे देगा, इस पावर को हम लोग वर्ग बोलते हैं, और जो अंदर एलिमेंट रहेगी उसको हम लोग बेस बोलते हैं, यानी कि आधार बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मैं बोल दूं, जैसे मैं बोल दूं फोर का स्क्वायर है, फोर का वर्ग है, इसका मतलब ये हुआ कि चार गुणा चार। ठीक है, उसी प्रकार मान लीजिए थ्री का स्क्वायर लिखा गया है, तो इसका मतलब क्या हुआ, थ्री गुणा थ्री, जो रिजल्ट आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद आपका वही स्क्वायर हो जाएगा, वही वर्ग हो जाएगा। ठीक है, समझ रहे इतना बात? इसी को हम लोग वर्ग बोलते हैं। ठीक है, इसको हम लोग घात बोलेंगे, घात, और इसको बेस बोल देंगे, यानी कि आधार, इसके अंदर आधार। ठीक है, तो आप लोगों से क्वेश्चन ये भी पुट अप किया जा सकता है, इसमें बताइए बेस क्या है, इसका बेस क्या है, फोर टू द पावर टू जो है इसमें बेस क्या है, तो आपका जवाब होगा फोर बेस है। इसका बेस क्या है, थ्री टू द पावर टू का बेस क्या है, थ्री है। वही पावर पूछ दे तो क्या होगा, दो है, घात दो है। ठीक है, इतना क्लियर है।
चलिए आइए कुछ क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कर लेते हैं, वर्ग कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन है ये आपकी स्क्रीन पर, ये संख्याओं का वर्ग ज्ञात कीजिए, find the square of the number. जो आपके पास पहला नंबर दिया गया है 16, अब देखिए इस पे कोई पावर नहीं दिया गया है, लेकिन आपको यहाँ पर स्टेटमेंट में दिए दिया गया है वर्ग ज्ञात करिए, स्क्वायर ज्ञात करना है आपको, ठीक है। यानी कि 16 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 16 में 16 का मल्टीप्लाई करिए, मल्टीप्लाई करने के बाद जो आपका रिजल्ट आएगा वही आपका स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि वर्ग हो जाएगा। चलिए मैं आपको एक क्वेश्चन करा देता हूं, बाकी और सभी के सभी क्वेश्चंस आपको खुद से स्वयं करने होंगे। और करने के बाद आप लोग एक कार्य और करना है कि कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर जरूर लिखेंगे, जिससे हमें मालूम चलेगा कि आपको समझ में आ गया भाई, ठीक है। यानी कि 16 में 16 का मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं, ठीक है। 16 में 16 का हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, तो 16 में 16 का मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा बताइए, कमेंट बॉक्स में सभी विद्यार्थी बताएं, ठीक है। यानी कि 256 होगा, यानी कि 16 का स्क्वायर करने पर कितना आ रहा है, 16 का स्क्वायर करने पर रिजल्ट आएगा, एक मिनट मैं हाइड करता हूं, ठीक है। उसके बाद आपका आएगा कितना, 256, ये आपका रिजल्ट हो गया, ठीक है। बाकी और सभी क्वेश्चन जो दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5, 6 जो दिया गया है, 5 का स्क्वायर कितना होगा, 15 का कितना स्क्वायर होगा, 20 का कितना स्क्वायर होगा, 21 का कितना स्क्वायर होगा और 55 का कितना स्क्वायर होगा, ये सभी के सभी आप लोग कॉपी में स्वयं हल करेंगे या करा दूं बताइए। ये तो बहुत आसान है, इसको आप लोग स्वयं करिएगा, ठीक है। मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर देंगे, ओके। चलिए अब मैं आपको बताता हूं Square ROOT कैसे फाइंड करते हैं। Square ROOT फाइंड करने के लिए कितने विधि हैं इसके बारे में बताते हैं। Square ROOT फाइंड करने से पूर्व मैं आपको साइन थोड़ा नोटेशन के बारे में बता देता हूं, कैसे और प्रश्न पूछे जा सकते हैं। मान लीजिए वहां पर स्टेटमेंट नहीं देगा कि आपको वर्गमूल निकालना है या Square ROOT निकालना है, तो कैसे पहचानेंगे कि Square ROOT निकालना है। तो देखिए ये साइन आपको मिल सकती है, ये साइन आपको मिल सकती है, या इसके ऊपर ये लिखा जा सकता है इतना, और इसके अंदर जो नंबर लिखे जा सकते हैं, ठीक है। तो अब Square ROOT निकालने का दो तरीका होता है, एक गुणनखंड विधि द्वारा यानी कि फैक्टराइजेशन विधि द्वारा, फैक्टराइजेशन मेथड द्वारा, और सेकेंड विधि होता है, सेकेंड होता है मेथड हमारा डिवीजन मेथड। तो आपको जिस मेथड से लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं, लेकिन आपको दोनों मेथड आपको एग्जैक्ट मालूम होना चाहिए, दोनों विधि आपको एग्जैक्ट मालूम होना चाहिए, ठीक है, ओके। समझ रहे हैं बात को।
एक मिनट, ओके। तो आपको दोनों विधि मालूम होनी चाहिए, कौन-कौन सी, एक तो फैक्टराइजेशन वाली और सेकंड डिवीजन वाली। तो सबसे पहले मैं आपको फैक्टराइजेशन का बताता हूं मेथड कैसे करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको मैं बताऊंगा डिवीजन मेथड, ठीक है। तो जब भी आप लोग एक बात और कंठस्थ कर लीजिए या कॉपी पर लिख दीजिए, जब भी हम लोग Square Root निकालेंगे यानी कि वर्गमूल निकालेंगे तो दो दो का जोड़ा बनता है, दो दो की पेयरिंग होती है, ठीक है। कितने की पेयरिंग होगी, दो दो की। चलिए फॉर एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है 25, ये 25 दिया गया है, इसका हमको वर्गमूल निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले मैं बताता हूं बाय फैक्टराइजेशन मेथड द्वारा, गुणनखंड विधि द्वारा, ठीक है। तो गुणनखंड विधि में देखिए, जैसे कि हम लोग जिस प्रकार से भाग लेकर जाते हैं, ठीक है, जैसे इसमें कितने का भाग लेकर जाएं कि ये कट जाए, 5 का, तो ये बचा 5, ये हुआ 5, ये बचा 1। तो हमारे पास जो ये वाला नंबर है इसको इस साइड लिखिए 5 क्रॉस 5। तो मैंने आपको बताया कितने का पेयरिंग होगा, दो दो का पेयरिंग होता है, हर नंबरों का दो दो का साथ में जोड़ा बनता है, ठीक है। तो इसमें से एक 5 निकाल लीजिए, यही आपका आंसर हो जाएगा साहब, ठीक है, यही आपका आंसर होगा, ठीक है। ये तो फैक्टराइजेशन विधि द्वारा हो गया। अब मैं आपको बता रहा हूं भाग विधि द्वारा इसी क्वेश्चन को, ठीक है, इसी क्वेश्चन को मैं बताऊंगा, ठीक है। तो अब भाग विधि द्वारा निकालते हैं। ये 25 दिया गया है। अब हम, मैंने आपको बताया था दो दो का पेयरिंग होता है, दो दो का पेयरिंग होगा, तो यहाँ पर जोड़ा बना दिया हमने। अब इसमें कितने से भाग लेकर जाएं, या 25 हो या 25 से थोड़ा कम हो, 25 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो 5 में 5 का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा भाई, ये हुआ 25, ठीक है। अब घटाने पर 0 हुआ, ठीक है। और जो ये नंबर हमारा है फिर इसको आप लोग जोड़ दीजिए, यदि अगला नंबर होगा तो फिर अगले वाले नंबर से भाग लेकर जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा रिजल्ट कितना आया, 5 आंसर हो गया। बताइए कितना आसान था। चलिए और कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं, ठीक है, उसको सॉल्व करते हैं। ओके, ये है क्वेश्चन, देखिए, और यहाँ पर ये नहीं साइन, साइन नोटेशन नहीं लगाया गया है, लेकिन यहाँ पर स्टेटमेंट में दिया गया है find square root of number. जो आपके पास क्वेश्चन फर्स्ट में दिया गया है 16 का Square RootAisseeJnv निकालिए, 529 का Square RootAisseeJnv निकालिए, 324 का Square RootAisseeJnv निकालिए, 256 का। तो मैं आपको क्वेश्चन नंबर सेकंड का बता रहा हूं क्योंकि 16 तो आप लोग आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। दोनों मेथड द्वारा आप लोग चेक करिएगा, ठीक है। दोनों मेथड से चेक करने के बाद आप लोग कमेंट करके आंसर इसका सभी लोग बताएंगे, ठीक है, समझ रहे हैं बात को? ओके, चलिए तो म-, हम, हम ले लेते हैं five to nine, five to nine को, ठीक है, ओके। तो देखिए फाइव टू नाइन हम लोग लेते हैं, फाइव टू नाइन, इसको हम लोग डिवीजन मेथड से सॉल्व करेंगे। ओके, इसको हम लोग डिवीजन मेथड से सॉल्व करने वाले हैं। तो हमने बताया था कि दो दो का पेयरिंग बनाते हैं, ठीक है। दो दो की पेयरिंग किधर से बनाएंगे, इधर लेफ्ट साइड से बनाएंगे, ठीक है। लेफ्ट साइड से दो का जोड़ा बना दिया, इधर तो दो का जोड़ा नहीं बनेगा तो कोई बात नहीं, एक ही तब रहने देते हैं, ठीक है। या इधर जीरो भी लगा सकते हैं, तब भी दो का जोड़ा बन गया, ठीक है, संतुष्टि आ गई, ओके। अब देखिए, अब यहाँ पर कितने से भाग लेकर जाएं कि पांच हो या पांच से कम हो, तो दो में दो का भाग लेकर जाते हैं तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और तीन में तीन का भाग लेकर जाएंगे तो कितना होगा, नौ हो जाएगा, तो ये तो पांच से ज्यादा हो जाएगा नौ, ठीक है। तो हम लोग दो का भाग लेकर जाते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो गया, चार बार, चार हुआ, घटाने के बाद कितना आया हमारा, वन हुआ। कितना बार गया ये बताइए, दो बार गया। तो तब यहाँ पर एक नया है, ये रूल नया है, तब क्या करेंगे, दो को उतारेंगे और दो और दो को जोड़ दीजिए। दो और दो को जोड़ने पर कितना आएगा भाई, चार आ गया, ओके। अब हमारे पास जो नंबर बचा है टू नाइन, एक साथ ही उतारेंगे, ट्वेंटी नाइन हो गया, ठीक है, ट्वेंटी नाइन। तो अब कितने बार जा सकता है भाग, बताइए, भाग कितनी बार जा सकता है, देखते हैं एक बार। क्या इसको दो बार लेकर जा सकते हैं? बयालीस में दो का गुणा करेंगे तो कितना होगा बताइए, चार हो गया, ये आठ हुआ, ये तो इतना नहीं होना चाहिए, इसके आसपास में होना चाहिए वन ट्वेंटी नाइन के। अब देखते हैं तीन का बार लेकर जाकर, ठीक है, थ्री थ्री जा नाइन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, यानी कि वन टू नाइन आ गया एकदम, वाह, वन टू नाइन आ गया, वाह, बहुत सा छोटा सा सवाल हो गया भाई ये तो, यानी कि थ्री टाइम्स में कट गया, यानी कि कितने बार गया भाग, तीन बार। अब जितना बार भाग गया फिर उसको आप लोग नीचे लिख लीजिए, यानी कि आप फिर उसी प्रकार से इसको क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए, थ्री थ्री जा तीन तीन छः हो जाएगा और चार तीन चार हो जाएगा, चार हो जाएगा, ओके, not three, not three यानी कि फोर।
अब इसको घटा दीजिए तो इसका कितना हो गया Square RootAisseeJnv 23 हो गया, 23, ठीक है। यह 23 इसका वर्गमूल होगा। 529 का वर्गमूल कितना हो जाएगा, 23, ठीक है। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन और लेकर करते हैं डिवीजन मेथड के द्वारा, ठीक है। मेरे पास एक क्वेश्चन और है 324 का। 324 का अब क्या करते हैं, डिवीजन मेथड से सॉल्व किया जाए फैक्टराइजेशन से, बताइए। चलिए इसको फैक्टराइजेशन विधि द्वारा करते हैं, ठीक है। ओके, दो से पहले भाग देते हैं इसमें, तो एक बार गया, ये बचा 6 और ये कितना हो जाएगा 2, ये बचा 8 और ये बचा 1। अगेन 3 से डिवाइड किया हमने, ये 2 हुआ, ये 7 हो गया, ये 27 में फिर से 3 से हमने भाग दिया तो कितने टाइम जाएगा 9। ओके वेरी गुड, ये 3 में 3 का मल्टी 3 से डिवाइड किया तो कितना हो गया 3, ये बचा 1, ठीक है। तो अब पेयरिंग कर लेते हैं, यहां से दो दो का हो गया पेयरिंग, यहां से जोड़ा बन गया और यहां से जोड़ा बन गया। तो इसमें से एक दो को निकाल लीजिए, इसमें से एक तीन को और इसमें से एक तीन को, तो दो गुणा तीन गुणा तीन। अब इसको जोड़ गुणा करने के बाद कितना हो जाएगा, दो तीन छः, छः त्रि अट्ठारह। तो यही आपका रिमाइंडर यानी कि क्वोशेंट जो भी हो रिजल्ट यही आएगा, यानी कि Square RootAisseeJnv कितना आ गया 18 हो गया। अब चलिए इसी क्वेश्चन को हम लोग भाग विधि द्वारा देखते हैं, ठीक है, भाग विधि द्वारा आप भी लोग थोड़ा देखिए, उसके बाद खुद से खुद प्रैक्टिस करिएगा। मैं आपको 529 और 324 का मैंने बता दिया, बाकी सभी के सभी इस क्वेश्चंस को आप लोग होमवर्क में करिएगा। होमवर्क में करने के बाद आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब भाग विधि द्वारा करते हैं 324 का, ठीक है, 324 भाग विधि द्वारा। ओके, तो ये कितने टाइम्स, देखिए हम लोग यहाँ पर जोड़ा बना दिया, ठीक है, यहाँ पर हमने जोड़ा बना दिया। अब हमारे पास 3 बचा हुआ है, तो क्या किया जाए, कितने टाइम्स भाग लेकर जा सकते हैं। यदि हम लोग दो बार लेकर जाते हैं, दो में दो का गुणा करेंगे तो ये तो 4 हो जाएगा, यानी कि 3 से ज्यादा हो गया, तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, एक बार भाग लेकर जाते हैं। तो हमने यहाँ पर एक उतारा और यहाँ पर भी एक उतारा, अब घटा देते हैं तो हमारे पास कितना बचा, 2 बचा, ठीक है। और जितने बार भाग गया उसको हम लोग फिर नीचे भी लिखेंगे। नीचे लिखने के बाद क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, और ऐड करने पर कितना आ जाएगा, 2 आ गया, ठीक है। और हमारा जो नंबर ये है इसको नीचे लिखेंगे 24। बताइए अब क्या हो करें, कितने बार भाग जा सकता है, तो यहाँ पर हम लोग 27 से भाग लेकर जाते हैं, ठीक है, 27 में यानी कि 7 का सात सत्ते कितना हो जाएगा, उनचास हुआ, सात दूनी का चौदह, चौदह चार, चौदह चार अट्ठारह, एक सौ नवासी हुआ। ये तो बहुत ही कम है, 224 के आसपास में नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, 28 का भाग लेकर जाते हैं, 28 में 8 का गुणा कर देते हैं, 8 बार भाग लेकर जाएंगे, ठीक है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, जब इसमें गुणा करेंगे तो 224 हो जाएगा, ठीक है, two two four, two two four, ठीक है। तो ये बचा हमारा 8। यहाँ से ये सब कैंसिल आउट हो गए, इसको जोड़ना चाहते हैं तो जोड़ दीजिए या लिव करना चाहते हैं तो लिव कर दीजिए। तो आपका रिजल्ट कितना आ गया, 18 आ गया, ठीक है। समझ गए बात को, इतना क्लियर है। तो अब आप लोग क्या करिएगा, आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त करते हैं और अगले लेक्चर में मैं बताऊंगा आपको कि डेसिमल का Square Root कैसे निकालेंगे, दशमलव वाला Square Root को कैसे सॉल्व करेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा में पूछे जाने की संभावना है। पहले ये बेसिक्स क्लियर हो जाएगा तो आप तभी आप लोग मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं इतने आप लोग इसको ट्राई करिए, सॉल्व करिए और सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में उत्तर दीजिए, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। यदि आप नए चैनल पे बने हुए हैं, इस चैनल पे बने हुए हैं तो आप SAINIK CLASSES का आप हिस्सा बन सकते हैं, ठीक है। ओके, तैयारी जमकर करिए। Okay, all the very best. Okay, bye bye, take care all of you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।